Hello friends, welcome to back my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। अगर आपने मेरे चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल पे ज़रूर प्रेस कीजिएगा ऑल पे, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ कुछ टिप्स और ट्रिक्स शेयर करूंगी जिससे कि अगर कभी भी कोई गलती से कुछ हो जाए, बिगड़ जाए तो आप उसको ठीक कर सकते हैं। और तो मैं फाइव टिप्स और टिप्स बताऊंगी आपको, तो एंड तक देखिएगा। तो फर्स्ट जो ट्रिक है वो मेरी ये है कि अगर कभी भी इस तरह से हम कभी दूध गर्म करने रखते हैं और भूल जाते हैं, तो अभी क्या है कि दूध इतना ठीक आता है कि वो तली में लग जाता है और हमारा दूध में एक अलग सी स्मेल आ जाती है जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो हमें क्या करना है कि उसके लिए हमको milk लेना है और उस milk के बाद हम उसके अंदर क्या-क्या डालेंगे ताकि उसकी दूर हो जाए स्मेल। तो सबसे पहले मैंने ये लिया है वन स्पून घी और ये मैंने लिया है। और उसके बाद मैंने लिया है तीन चार लौंग, तेज़पत्ता, दालचीनी का टुकड़ा और ये लौंग लिया है। और एक मैंने लिया है छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची लिया है। तो इन इन चीज़ों को हम डालेंगे अगर उस दूध में जो दूध हमारा जल गया है तो वो स्मेल एकदम से उसका चला जाता है। और हमें यहाँ पे लेना है एक कढ़ाई, कढ़ाई को गर्म करना है, उसमें जो हमने घी लिया है वो घी ऐड करेंगे। उसके बाद जो हमने खड़े मसाले ये लिए हैं वो हम इसके अंदर ऐड करेंगे और इसको घी के अंदर मिला देंगे अच्छे से। जब ये भुन जाएगा तब जो हमारा जला हुआ दूध है उसको हम इसके अंदर डालेंगे और थोड़ी देर इसको हम हिलाएंगे और इस तरह से थोड़ी देर रहने देंगे इसको इसी में। और इस दू, इस दूध का यूज़ आप चाय बनाने में कर सकते हैं, तो आपकी चाय भी अच्छी बनेगी और आपका दूध भी यूज़ हो जाएगा। आपको बिल्कुल लगेगा नहीं कि ये जला हुआ दूध था, एकदम यूज़ हो जाएगा। तो फ्रेंड्स टिप नंबर टू है। आ, टिप नंबर टू में आ, क्या होता है फ्रेंड्स कि कभी हम kheer बना रहे हों या सेवई बना रहे हो तो कभी क्या होता है ये कम ज़्यादा होने से पतला हो जाता है। तो उसके लिए हमें क्या करना है कि हम एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर लेंगे और, और एक बाउल में हाफ बाउल milk लेंगे। आप क्वांटिटी के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ठंडे दूध में ही हमको कॉर्नफ्लोर को घोलना है और उसमें हम डाल के और अच्छे से मिला लेंगे ताकि उसमें गुठलियाँ नहीं पड़े। तो इस तरह से हमें मिला लेना है और इस ये मिलाए हुए कस्टर्ड पाउडर को हमको उस kheer में डाल देना है, तो हमारी kheer एकदम अच्छी हो जाएगी और थिक हो जाएगी। तो टिप नंबर थ्री में फ्रेंड्स मैं बताऊंगी कि कभी ऐसा होता है कि हमारी जो kheer सेवई होती है वो गाढ़ी हो जाती है, तो हम लोग क्या करते हैं कि नॉर्मल दूध लिया और मिला देते हैं तो वो आ, उसके अंदर तो थोड़ा पतला हो जाता है, लेकिन वैसे टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो हमें क्या करना चाहिए कि क्वांटिटी के हिसाब से milk लेना चाहिए और milk को आपको क्या करना है कि थोड़ा सा उसको थिक कर लेना है। जब हम थिक करके मिलाएंगे तो हमारा जो खीर का टेस्ट है वो बराबर रहेगा और उसमें कोई फ़र्क नहीं आएगा। अगर हम नॉर्मल दूध मिला देते हैं तो टेस्ट एकदम अलग हो जाता है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं उसके अंदर मैंने मिला दिया है और हमारा ये जो खीर है वो एकदम परफेक्ट हो गई है और एकदम बढ़िया। तो फ्रेंड्स, अब टिप नंबर फोर मैं बताती हूँ। उसमें हमें क्या करना है कि हम कभी-कभी ग्रीन वेजिटेबल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा ले आते हैं, तो कभी क्या होता है कि ख़राब होने का बहुत अधिक रहता है। तो इसको क्या करना चाहिए कि सबसे पहले हमें अच्छे से इसको साफ़ कर लेना चाहिए, धोना नहीं है, पहले साफ़ कर लेना है अच्छे से और तोड़ के हमें रख लेना है। जैसे धनिया है, पालक है, मेथी है, इस टाइप के जो वेजिटेबल्स होते हैं उनको। और फिर उसको हमको क्या करना है कि एक एयर टाइट डिब्बे में आपको एक नैपकिन पेपर लेना है किचन वाला, और वो ले सकते हैं आप, और उसको डब्बे में लगा दीजिए। और उसके बाद आप अपनी जो कट साफ़ की हुई मेथी है उसको आप रख दीजिए और ऊपर से उसको कवर कर दीजिए और फिर ढक्कन बंद करके रख दीजिए। अगर आप इस तरह से करके रख देते हैं तो आपके जो मेथी है वो बिल्कुल ख़राब नहीं होगी और आप कभी भी इसे आसानी से बना सकते हैं। तो इस तरह से, और ये पेपर हम नैपकिन इसलिए रखते हैं, उससे क्या होता है जो भी मॉइस्चर या कुछ भी होता है तो वो उसके अंदर आ जाता है, तो उससे हमारी मेथी ख़राब नहीं होती है। टिप नंबर फाइव में आ, हम इसी तरह से आ, हम धनिया लेंगे और धनिया को भी हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने ये धनिया को साफ़ कर लिया है पहले से। और उसके बाद हम फिर उस तरह से ही हम एक बॉक्स लेंगे और बॉक्स के अंदर फिर से जो है नैपकिन लगाएंगे, टिश्यू पेपर, और आप यहाँ पे टिश्यू पेपर भी लगा सकते हैं और पेपर भी लगा सकते हैं। तो जो आपके पास अवेलेबल हो वो लगा लीजिए और उसके अंदर फिर आप रख दीजिए इस तरह से। तो आपका धनिया क्या है कि कभी हम कुछ बनाते हैं, कुछ करना होता है तो इतना टाइम नहीं होता है, अगर हम साफ़ करके रखे रहते हैं तो बहुत आराम से और हम धनिया को लेके और कट करके हम सब्जियों में डाल सकते हैं और तो झंझट नहीं होता है, नहीं तो फिर एक साफ़ करने का रहता है। तो इस तरह से, और आप इस तरह से अगर रखेंगे तो वन वीक तक आराम से आठ दस दिन तक आप स्टोर कर सकते हैं धनिया को, और जब भी आपको यूज में लेना हो तो आप यूज कर सकते हैं। इस तरह से बॉक्स में भर के आप रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरे ये फाइव यूज़फुल टिप्स कैसे लगे आप, आप ज़रूर यूज़ कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। और अगर आपको पसंद आता है तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए ताकि और लोगों को भी ये पता चल सके कि इस तरह से करने से आ, ऐसा अच्छा हो जाता है। तो चलिए मिलती हूँ फिर नेक्स्ट।
वीडियो में। Thanks for watching my.